जिसका था दिल्ली को इंतजार 14 सालों से वो हो गया है बनके तैयार जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ सिगनेचर ब्रिज की जो वजीराबाद यमनार नदी के उपर बन चुका है स्वागत है आपका रहूल मोटर व्लॉक्स के अंदर आप देख रहे हैं सुन रहे हैं रहूल परूथी को आपका अपना दोस्ट जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ ऐसे ब्रिज की जिसका काम शुरू हुआ था 2004 में और अब वो बनके आपके सामने तैयार है 2018 में जिसको डेट मिली थी 2010 डेडलाइन और बाद में डेट मिली 2014 और इतनी डेडलाइन ड्रॉस करने के बाद 14 साल के वनवास काटने के बाद एक ऐ ऐसा ब्रिज आपके लिए तैयार है जहां पर आपको एक अनूठा एक्स्परियंस मेलेगा जी हा मैं बात कर रहा हूँ सिगनेचर ब्रिज की सिगनेचर ब्रिज यम्ना नदी के उपर वजीराबाद रोड पर बनाया गया है बहुती शांदार ब्रिज बनाया है केबल से य दिगरानी रखी जाएगी और इसको ठीक किया जाएगा इस ब्रिज को बनाने का मकसद ये था कि 1908 में में एक एक्सिडेंट हो गया था एक स्कूल बस इस स्कूल बस इस नदी में गिर गई थी तो इस ब्रिज को बनाने के लिए वहां से प्रसेश शुरूआ लेकिन इतना इतना लेट हो गया इसके अंदर मतलब बनने बनते बनते 14 साल बाद आपके सामने बनके वह तयार खड़ा है इस प्रिज को बनाने का जो खड़्चा आया है वह आपको बता देते हैं 1518 क्रोन रुपे अब बता देता हूं इस प्रिज की और कुछ खास बाते है इस प्रिज करें इसकी चौड़ाई की तो ये 35.2 मेंटर चौड़ा है तो काफी ब्रिज बनाया गया है और इसके इंदर 8 लेन दी गई है 8 लेन्स यहां पर दोड़ेंगी और मतलब बहुत ही खतरनाफ होने वाला है ब्रिज में कहता हूं कि आइकॉनिक सिगनेचर ब्रिज में इसको नाम दोंगा इस अ अल्टीमेट ब्रिज फॉर द्रैवलर्स एंड फॉर तूरिजम पॉंट अफ्यू से भी लोग इसको देखने आए इस ब्रिज की मैं फोटो आपके साथ दिखाना चाहूंगा आपके साथ शेयर करना चाहूंगा जाहिए जाहिए देखिए इस ब्रिज की फोटो को अब हारी दिली से जो भी लोग आ रहे हैं तो उनके लिए अच्छा ओप्शन हो जाएगा कोई भी ट्रैफिक जैब ने होगा तो ये ब्रिज आपके लिए कल से खुल गया है आज इसका उत्गाटन अर्मिन केजरिवाल जी ने जो हमारे चीव मिनिस्टर है देली के उन्होंने कर दिया है तो आपके लिए ब्रिज खुल चुका है कल से आप इसका पूरा लुद्फ उठा सकते हैं तो लाइक कर देना सब्सक्राइब कर देना शेयर कर देना इंफोर्मिशन अची लगी हो तो नीचे कमेंड कर द देना और उजो नोटिफिकेशन माला बैल आइकन उसको दबा देना अभी के लिए इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में पाई